दहेज प्रथा को खत्म करने के लिए जहां एक तरफ सरकार कड़े से कड़े कानून बना रही है, लेकिन फिर भी यह दहेज रूपी दानव लोगों के जहन में जगह बनाए हुए है। ऐसा ही मामला दिल्ली के सीलमपुर थाने में आया, जिसमें शादी के तुरंत बाद से ही पति अपनी पत्नी को प्रताड़ित करने लगा। मामला उस समय बढ़ गया जब शराब के नशे में उसके पति गुलजार ने उसके साथ मारपीट की तथा तीन बार तलाक तलाक बोला, जो कानूनी जुर्म है। पीड़ित पत्नी गुलजार का कहना है कि मेरे ससुराल वाले हमेशा से ही मुझे मारते पीटते हैं, लेकिन आज जब मार मार कर मेरा सर फाड़ दिया तो मुझे मजबूरन कानून का सहारा लेना पड़ा। अब देखते हैं कि इस नवविवाहिता को न्याय मिलता है या फिर हमेशा की तरह एक बार फिर एक नवविवाहिता की जिंदगी दहेज की बलि चढ़ जाएगी। INBCN NEWS के लिए दिल्ली से ब्रिजेश कुमार की रिपोर्ट।